अखिल भारतिया आतंकवाद विरोधी मोर्चा के अध्यक्ष और इंडियन यूथ कॉंग्रेस के पूर्व प्रधान मनिंदर जीत सिंग बिटा अपनी मुह बोली बेटी की शादी की बधाई देने उसके ससुराल घर बरनाला आशिरवाद देने विशेश तोर पर पहुंचे इस मौके पर SS जैन सभा के महसचिव भीम जैन ने बताए कि उनके बेटे राघव जैन का विवाहा अखिल भारतिया आतंकवाद विरोधी मोर्चा के राश्ट्रिय सलाहकार सुशील जैन की बेटी हिमानी जैन के साथ हुआ जिसे बिटा जी आशिरवाद देने पहुंचे साथ साथ बिबीम्बी मुद्बार मरिंदरजी सिंग बिटा ने कहा कि सभी राजनितिक पार्टियों को इसे विवाद बनाकर राजनिती नहीं करनी चाहिए विकली को मिलके देश के मिरोधी टाकतों के ऊपर बात करते हुए बिटा ने कहा कि उन्होंने हमेशा आतंक वाद और देश विरोधी ताक्तों के खिलाफ आवाज उठाई है और वह हमेशा उसके खिलाफ डट कर खड़े रहेंगे बर नाला सेहल चल के लिए विनोज शर्मा की रिपोर्ट मैं मेरी बेटी याए अधे दमाद ने मैं उन्हों बादा कीता सी पहला हमां का मैं आनी सक्या किसी कारणा करें ते मैं आज जोना दी मुबारक बाद देना है अपने बच्चे नो सीरवा देना है देको इनो पॉलिटिकल इशू ना ने देखना चाहिए रहा वखरे वखरे प हर चीज तक इसू लबडा कोई अंदोलन दा इसू लबड़ना आ हि हाल दे नारे लगणे जीता दे आप मांतविगल कर नी पंजाब न तोड़ं दी गन कर्णी है और और अंदोलन अंदोलन तो बार राजुनीतिऊ है का अची कल पंजाब दे लोग किथे जाओंगे पंज पंजाब देश ना जुड़या रहे इच पाकिस्तान दखल अंदाजी ना करे ते असी पंजाब नू इन्ने साल दा टेरिजम आसी एक साल चे ठीकी और टेरिजम ले उन वाले भी आसी पॉलिटीशन इसी है चो कोई सानुवाल फरेव नहीं रना चाहिए